इसमें हर समस्या का निदान है हिंदू जागरन भारत को पुना है विश्य गुरू बनाएगा बागिश्वर्ष सरकार नमस्कार मेरा नाम है श्रियों कुस्वाहा और आप देख रहे हैं दाखबरदान नियुच बिश्य के पठारी में चहतर पुर्गे स्री बागिश्वर्धाम के त्रिकाल दरसी एवं स्री राम कथावा चक स्री महंत धीरेंद्र गर्ग जी महाराज बीना से अटारी खेजला से वापस आते समय कुछ समय पठारी में प्रवास किया इस दोरान स्रध्धालों को संबोधित कर आसर बाद दिया बीना में दस दिबसी आयोजित स्री रामकथा एवं स्री बागिस्वर्धाम दिब्व दरसी स्री महंत धीरन्द गर्ग जी महाराज टारी खेजला में सामिल होने पहूँचे इस दोरान पठारी से विजाल काफिला के साथ गुजरे जिनकी पठारी में पूजा अर्चना आर्थी उतार कर भविश्वागत किया गया इस दोरां स्रधालों ने चरण पखार कर आसिरवाद प्राप्त किया पत्रकारों से चरण करते हुए कहा कि लोगों के भविश और समस्याओं का निदान मेरे द्वारा नहीं किया जाता है यह सब संभाव स्री हनुवान जी महाराज स्री बागे स्वरधाम एवं स्री सन्यासी बाबा की कृपाई एवं आसिरवाद से संभाव होता है सनातन धरम में स्रध्धा, आस्था और भक्ती में बहुत सक्ती होती है जिससे असंभाव कार भी संभाव हो जाता है सास्त्र और इतिहास बताते हैं कि धरम इस्थापना के लिए संत महात्मा हमेशा आगी आए है पुंदेल खंड जाग रहा है, हिंदू जाग रहा है भारत को पुना विश्व गुरु बनाने के लिए हर संभाव प्रयास किये जा रहे हैं युवाओं को अपने माता पिता और गुरु के प्रती स्रध्धा आस्ता रखनी चाहिए बढ़ते नसे पर आक्रामक होते हुए कहा कि युवाओं को नसे से दूरी बना कर रखनी चाहिए स्रध्धालों ने पठारी में दिद्ब दरवार आयोजित करने का असिरवाद लिया विस्ता पठारी से हमारे रिपोर्टर आसी सहलेक रिपोर्ट देखते रहिए दा खबरदान न्योज यह कैसे यह संभाव होता है कि लोगों की जो समस्यां होती हो उसका निदान मिल जाता है यह कैसे संभाव होता है अच्छा महराजी कैसे की एतिहास कवा है जब जब धर्म पर विपत्ति आई है नय बक्ति आए अंदोला नाया और बक्ति से द्वारा अश्ता धर्म की स्कापना हुई आप भी आज भी यहासा लग रहा है कि द्वारा से बक्ति का जागर्ण होने लगा इसके बार में आप क्या करें हो इसका परनाम पुरे भारत की सड़कों पर पुरे भारत के सनातरियों के से बैट पर दिख रहा है चेहरी की मुश्वान को क्या संदेस है कि दिवाओं से यही कहना है माता पिताओ गुरू के आदर्शों पर चाहिए